हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में umbrella frock banana सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए चाहिए, देखिए हमने यहाँ पर साढ़े तीन मीटर लिया है मेन फैब्रिक और अस्तर वाला फैब्रिक लिया है ढाई मीटर। तो इस तरीके इतने फैब्रिक में हमारी जो umbrella frock है वो बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक पर इस तरीके से कटिंग करनी है। इसको इस तरीके से रखेंगे और सबसे पहले हमें जो बॉटम पार्ट है उसकी कटिंग करनी है। तो बॉटम पार्ट की कटिंग करने के लिए वन साइड से इस तरीके से लेंगे। इसके बाद देखिए इसको दो लेयर में रख लेना है और इसके बाद एक बार और रख लेना है इस तरीके से, यानी टोटल फोर पार्ट में कपड़े को रख लेना है। अब यहाँ से टोटल हमें लेना है कितना, पंद्रह इंची, यानी चौदह इंची हमें टॉप पार्ट को रेडी रखना है। तो वन इंच हमें प्लस करके लेना है। अब इसके बाद कट कर देना है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमें गले के लिए मार्किंग करनी है। तो ढाई इंच पर हम मार्किंग करेंगे गले के लिए और तीन इंच के रखेंगे शोल्डर। इसके बाद देखिए पाँच इंच के लेना है आर्म होल्स और यहाँ से चेस्ट का फोर पार्ट लेना है। चेस्ट हमारा छत्तीस इंच है तो उसका फोर पार्ट ले लेंगे नौ इंची और ढाई से दो इंच लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। आर्म होल्स के साइड से वन इंच की गोलाई देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर गले की निक को रखना है छः इंची और गोलाई आकार का शेप देंगे। और यहाँ से कमर का फोर पार्ट लेंगे। कमर अट्ठाईस है तो उसका फोर पार्ट सात इंची और दो इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं मार्जिन के लिए। इसके बाद दोनों मार्किंग को देखिए मिला देना है इस तरीके से। मिलाने के बाद देखिए हमें निक वाले हिस्से की कटिंग कर देनी है और आर्म होल्स को भी कट कर देंगे। इसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको भी कट कर देना है। अब जो अस्तर वाला फैब्रिक है उस पर भी हमें सेम इसी तरीके से कटिंग कर लेना है बॉटम पार्ट की। तो देखिए हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है अच्छी तरीके से। अब यहाँ पर हम स्लिप्स की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से हमने फैब्रिक में से कुछ हिस्से को कट कर लिया है और इसे भी हमने फोर पार्ट में रख लिया है, यानी दोनों स्लिप्स हमारी बनकर रेडी होंगी। अब यहाँ से देखिए हाफ इंच ले लेना है, जितनी आपके हाथ की मोरी होती है उसका हाफ इंच ले लेंगे और एक से डेढ़ इंच ही लेंगे मार्जिन के लिए। इसके बाद नीचे वाली साइड से लेना है हमें तीन इंच पर स्लिप्स डाउन करते हैं तो उसके लिए मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ से स्लिप्स के लिए मार्किंग करनी है, देखिए इस तरीके से, और दूसरी साइड से इस तरीके से मार्किंग कर देनी है।
इस तरीके से देखिए सारे हिस्से में हमने मार्किंग कर दी है। अब इस तरीके से हमें कट कर देना है फैब्रिक को। कट करने के बाद देखिए जो एक्स्ट्रा उसको भी कट कर दिया है। स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। अब जो बचे हुए फैब्रिक हैं उसमें नीचे वाले पार्ट्स की कटिंग करनी है। तो फैब्रिक को दो पार्ट में हमें इस तरीके से रख लेना है। अब इसके एक कोनों को देखिए दूसरे कोने तक मिलाने हैं इस तरीके से। मिलाने के बाद देखिए इसे हमें ट्रिंगल आकार में रख लिया है। अब जो ऊपर का बॉर्डरिंग पार्ट है उसको लेंगे और कमर के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर रखना है। अब यहाँ से टोटल देखिए हमें कितना बत्तीस इंच रखना है, यानी जो नीचे वाला पार्ट है उसे हमने तीस से तीस इंच ही रखना है और दो इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो इस तरीके से टोटल हमारी लेंथ हो जाएगी चवालीस इंची। अब इसके बाद देखिए दोनों साइड इसी तरीके से मार्किंग कर लेनी है, सारे हिस्से में बराबर करके। दूसरी साइड भी इसी तरीके से मार्किंग कर ली है और यहाँ पर नीचे से भी हमें गोल आकार में मार्किंग करनी है। देखिए इस तरीके से। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद यहाँ पर हमें कटिंग कर देनी है, जहाँ से हमने मार्किंग की थी वहाँ वहाँ से। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से कटिंग हमारी हो चुकी है। अब इसके बाद क्या करना है, हमें ऊपर वाली साइड से भी कट कर देना है। ऊपर वाली साइड से कट करने के बाद अस्तर वाले फैब्रिक पर भी इसे हमें इसी तरीके से कट कर लेना है। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या करना है, हमें जो अस्तर वाला फैब्रिक है उसको पाँच इंची कम रखना है मेन फैब्रिक से। देखिए इस तरीके से आप नाप लें और उसको छोटा ही रखें, मेन फैब्रिक को हमें बड़ा रखना है। तो लगभग हमने यहाँ पर छः इंची रखा है। अब इसके बाद Stitching करेंगे। तो देखिए दोनों पार्ट्स को हमने रख लिया है मेन फैब्रिक के और अस्तर वाले के। तो इसके नेक वाले हिस्से पर सबसे पहले सिलाई को डालेंगे, तो डाल ली है। अब इसके बाद देखिए इसमें छोटे छोटे से कट को लगाएंगे। इस तरीके से हमारा जो नेक है वो आसानी से अंदर की साइड फोल्ड हो जाएगा। अब इसके इसे अंदर की साइड इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे।
इस तरीके से देखिए, और इसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करना है और इसके आर्म होल साइड भी सिलाई को पेस्ट करना है। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे नेक हिस्से पर सिलाई को पेस्ट कर लिया है और नीचे की साइड भी सिलाई को पेस्ट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, दूसरे वाले पार्ट्स को भी सेम इसी तरीके से रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर हमने दोनों पार्ट्स को रेडी कर लिए आगे वाले। यहाँ पर देखिए बैक वाला आप चाहें तो नेक बड़ा कर सकते हैं या चाहें तो दोनों को बराबर भी रख सकते हैं। अब इसके बाद क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, जो नीचे वाला पार्ट्स है उसको रेडी करना है। तो ये हमारा अस्तर वाला पार्ट्स है। उसके बाद जो मेन फैब्रिक है उसके वाले पार्ट्स को लेना है और दोनों को बराबर कर लेंगे सीधे वाले हिस्से से और यहाँ से एक सिलाई को पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर इस तरीके से इसको ऊपर की साइड से अंदर की साइड सीधा वाला हिस्सा रखना है और इस तरीके से दोनों को बराबर करते हुए ज्वाइन कर देना है। फ्रेंड्स, अगर आपका थोड़ा बहुत जो नीचे वाला पार्ट्स है वो बड़ा होता है तो आप बीच में प्लेट्स डाल सकते हैं या फिर साइड में भी डाल सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मेरा बड़ा है तो इसमें मैं थोड़ी सी सिलाई बीच में प्लेट्स डालूँगी। देखिए यहाँ पर हमने ज्वाइन कर लिया है। अब सेम इसी तरीके से जो बैक वाला पार्ट्स है उसको भी ज्वाइन कर लेना है, यानी दोनों को इसी तरीके से ज्वाइन कर लिया है हमने। अब दोनों को देखिए इस तरीके से रख लेंगे। दोनों को इस तरीके से रखने के बाद देखिए इसके जो ऊपर मुड्डे वाला हिस्सा है उसको ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए हमने इसको भी ज्वाइन कर लिया है अच्छी तरीके से। ज्वाइन करने के बाद देखिए इसको इस तरीके से सीधा करेंगे। अब इसके बाद देखिए क्या करना है फ्रेंड्स, हमें इसमें स्लिप्स के अटैच करनी है। तो देखिए स्लिप्स को हमें किस तरीके से अटैच करनी है तरीका देखना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, इसके जो आगे वाले पार्ट्स होता है उसको इस तरीके से फोल्ड कर ले। यहाँ पर पहले से ही बॉर्डर तो इसे मैं फोल्ड नहीं कर रही हूँ। अब देखिए इस तरीके से स्लिप्स को अटैच करें आप इस तरीके से। देखिए बराबर करते हुए सारे हिस्से में इसके ऊपर से सिलाई को डालते जाएंगे और इस तरीके से ज्वाइन कर लेना है। यानी दोनों स्लिप्स को फ्रेंड्स आप इसी तरीके से ज्वाइन कर लें। तो दोनों को हमने अच्छी तरीके से ज्वाइन कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो इसका ज्वाइंट वाला हिस्सा है उसे आपको अंदर की साइड यानी कि अस्तर वाली साइड फोल्ड करना है और इसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करना है। इससे हमारे जो स्लिप्स हैं वो अच्छी तरीके से अटैच हो जाएंगे। देखिए इसके ऊपर से हमने सिलाई को पेस्ट कर लिया है। फ्रेंड्स याद रखें इसके अंदर वाले फैब्रिक को पलटना है। और दोनों साइड देखिए फिटिंग को डालकर कंप्लीट कर लिया है। अब जो नीचे वाला पार्ट्स है वहाँ पर हमें पीको करना है। तो फ्रेंड्स आप अस्तर वाले और मेन फैब्रिक दोनों पर पीको कर लें। तो देखिए इस तरीके से हमारी जो umbrella frock है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये umbrella frock कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले।